हेलो विद्यार्थियों, LV Classes की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, प्रत्यावर्ती धारा के इसके पहले लेक्चर में जो है आपको विभिन्न प्रकार के प्रत्यावर्ती धारा परिपथ यानी कि A.C सर्किट्स के बारे में बताया जा रहा था, जिसमें आपको एल परिपथ, आर परिपथ, इसके अलावा सी परिपथ के बारे में बताया गया है। अब आप यहाँ पर चौथा परिपथ यानी कि L-R परिपथ के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर आप लिखेंगे L-R परिपथ या फिर आप बोल सकते हैं L-R Circuit. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अभी तक जो परिपथ तैयार किए जा रहे थे उसमें सिंगल या तो प्रतिरोध लगा होता था या फिर प्रेरकत्व लगा होता था या फिर संधारित्र लगा होता था। अब यहाँ पर दो यूज करने, जैसे कि यहाँ पर है L-R परिपथ। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो परिपथ तैयार होगा इसमें एक प्रेरकत्व, इस प्रकार से यहाँ पर एक प्रेरकत्व लगा है, इसके अलावा यहाँ पर जो है इसमें एक प्रतिरोध लगा हुआ है। इस प्रकार से ये यहाँ पर परिपथ बन जाएगा और यहाँ पर ये मान लेते हैं हम लोग प्रत्यावर्ती स्रोत हो गया इस प्रकार से। तो अब की बार यहाँ पर जो है एक प्रेरकत्व, इसके अलावा एक प्रतिरोध, ये दोनों जुड़े हुए हैं, इसलिए इससे बोला जाएगा L-R परिपथ। तो यहाँ पर जो ये एल परिपथ है, आप मान लीजिए यहाँ पर कि एल परिपथ के सिरों के बीच का जो वोल्टेज है वो वी एल है। इसके अलावा जो आर परिपथ है इसके सिरों के बीच का जो वोल्टेज है वो मान लीजिए आप यहाँ पर वी आर है। इतना आपको मान लेना है कि एल परिपथ के सिरों के बीच का वोल्टेज वी एल और आर परिपथ के सिरों के बीच का वोल्टेज वी आर, इतना यहाँ पर दिया गया है। तो अब ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर मान लीजिए कि इन दोनों का परिणामी वोल्टेज जो है वो वी है। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे कि यदि, यदि वी एल और वी आर का परिणामी वोल्टेज का परिणामी वोल्टेज वी है, तो अगर यहाँ पर वी एल और वी आर इन दोनों का परिणामी वोल्टेज क्या है, वी है, तो ध्यान दीजिए फार्मूला होता है वी स्क्वायर बराबर V L square plus V R square, ये फार्मूला होता है। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको करना क्या है, यहाँ पर अब आपको मान रखने हैं। मान रखने के लिए सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए जो फार्मूला होता है ओम के नियम के अनुसार ये होता है V बराबर I R, ये होता है। यहाँ पर आप प्रयोग कर सकते हैं आर इस प्रकार से। तो ये ओम के नियम के अनुसार लिखा गया है। अब ध्यान दीजिए वी आर बराबर तो ये आ गया आई इंटू आर, लेकिन अगर वी एल की बात करें तो इसके बराबर होगा आई इंटू, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर वी आर था तो यहाँ पर आता है I R, R यहाँ पर होता है प्रतिरोध, यानी कि यहाँ पर जो वी आर है इसका प्रतिरोध क्या है आर। तो उसी प्रकार से अगर यहाँ पर हम लोग एल की बात करें तो एल यहाँ पर एक आपका प्रेरकीय परिपथ है, यानी कि एल सर्किट है, और इसका जो प्रतिरोध होता है उससे हम लोग बोलते हैं प्रेरण प्रतिघात, और उससे प्रदर्शित किया जाता है एक्स एल से। ये आपको बताया गया है कि एल परिपथ का जो प्रतिरोध होता है उसे हम लोग प्रेरण प्रतिघात कहते हैं और उसे एक्स एल से प्रदर्शित करते हैं। तो वी एल बराबर होगा I into X L, X L यहाँ पर प्रतिरोध है, तो वही मान अब आपको यहाँ पर रखना है। तो अब ध्यान दीजिए जब आप यहाँ पर मान रखेंगे तो वी स्क्वायर बराबर वी एल, इसका मान आप ये वाला रखेंगे तो आई इंटू एक्स एल का स्क्वायर प्लस यहाँ पर मान रखेंगे तो आई इंटू आर का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा वी स्क्वायर बराबर, यहाँ पर आप लिख सकते हैं I square into X L square, ये हो जाएगा I square into R square, इतना आएगा। वी स्क्वायर बराबर इसमें से आई स्क्वायर कॉमन हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स एल स्क्वायर और प्लस यहाँ पर आ जाएगा आर स्क्वायर, इतना हुआ। तो अब ध्यान दीजिए अगर इसको हम लोग इधर लाएं तो ये हो जाएगा वी स्क्वायर बट्टे आई स्क्वायर, इस प्रकार से बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा एक्स एल स्क्वायर और प्लस आर स्क्वायर, इतना आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको इसका वर्गमूल लेना है, वर्गमूल लेने का मतलब यहाँ पर जो वी स्क्वायर है ये हो जाएगा वी, आई स्क्वायर है ये हो जाएगा आई, तो यहाँ तो ये बट्टे में दिए गए थे इसलिए वी बट्टे आई आ जाएगा वर्गमूल लेने पर। इधर ध्यान दीजिए प्लस लगा है इसलिए इधर जब वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पर अंडर रूट लग जाएगा, इससे आप लिखेंगे एक्स एल स्क्वायर और प्लस आर स्क्वायर, इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो वी बट्टे आई है इसे हम लोग लिखते हैं जेड से, जेड बराबर अंडर रूट, ध्यान दीजिए इससे आप ऐसा लिख सकते हैं आर स्क्वायर और प्लस एक्स एल स्क्वायर, इस प्रकार से। यहाँ पर जो जेड है आप बता सकते हैं कि जहाँ जेड परिपथ की प्रतिबाधा, परिपथ की प्रतिबाधा, इससे बोला जाता है परिपथ की प्रतिबाधा। तो यहाँ पर ये आ गया आपका फार्मूला, यानी कि परिपथ की प्रतिबाधा का। अब ध्यान दीजिए आपको ये बताया गया है कि एक्स एल बराबर होता है ओमेगा एल, ये आपको बताया गया। तो इसकी जगह पर अगर आप ये वाला मान रख देते हैं तो यही फार्मूला ऐसा हो जाएगा, जेड बराबर अंडर रूट, यहाँ पर आप लिखेंगे R square plus X L की जगह पे ये वाला मान रख सकते हैं तो ओमेगा एल का होल स्क्वायर, इस प्रकार से यहाँ पर इसे लिख सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर आर परिपथ और एल परिपथ के अनुसार हम लोग ग्राफ बनाएं तो मान लीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपका है वी आर इस प्रकार से। तो यहाँ पर वी आर और आपको बताया गया था कि आर परिपथ में वोल्टेज और धारा दोनों समान कला में होते हैं, तो यहाँ पर वोल्टेज और धारा दोनों समान कला में होगी। लेकिन अगर एल परिपथ की बात करेंगे तो इसमें वोल्टेज जो होता है वो धारा से 90 अंश आगे होता है। तो 90 अंश आगे होने का मतलब ध्यान दीजिए, ये 90 अंश पर हो जाएगा वी एल, क्योंकि यहाँ पर अगर धारा है तो इससे ये जो है 90 अंश आगे होगा, ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर ये जो है 90 डिग्री आगे होगा, या फिर बोल सकते हैं कि यहाँ पर धारा जो है इस वोल्टेज से 90 अंश पीछे होगी एल परिपथ के अनुसार। और आर परिपथ के अनुसार आपको बताया गया है कि वोल्टेज और धारा दोनों समान कला में होते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इन दोनों का जो परिणामी वोल्टेज माना गया है वो क्या माना गया है, वो माना गया है वी। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर कि परिणामी वोल्टेज जो है यहाँ पर धारा आई से कितना कोण बना रहा है, फाई, इस प्रकार से ये कोण कितना बन रहा है, फाई। तो अब आप मान लीजिए यहाँ पर कि यदि, यदि धारा तथा परिणामी वोल्टेज, परिणामी वोल्टेज के बीच का कलांतर फाई है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये धारा और परिणामी वोल्टेज के बीच का कलांतर क्या माना गया है, फाई। तो अब ध्यान दीजिए, अगर यहाँ से हम लोग टेन फाई ज्ञात करते हैं तो फार्मूला ये होता है टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, ये होता है। तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए, अगर ये वाला हम लोग कोण ज्ञात कर रहे हैं तो इसके अनुसार लंब आपका ये होगा यानी कि वी एल, और आधार ये होगा यानी कि वी आर, इतना आएगा। तो अब ध्यान दीजिए वी एल इसका आप मान रखिए ये वाला, तो यहाँ पर हो जाएगा आई इंटू में हो जाएगा एक्स एल, वी आर का मान रखेंगे तो आई इंटू में आ जाएगा आर, इतना आएगा। इसमें यहाँ पर जो है आई से आई कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फिर टेन फाई बराबर, इससे आप लिख सकते हैं एक्स एल बटे आर इतना, या फिर आप यहाँ पर इसे लिख सकते हैं टेन फाई बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए एक्स एल, एक्स एल बराबर होता है ओमेगा एल और बटे में दिया गया है आर, तो ये आ जाएगा। इसके अलावा ओमेगा बराबर आपको बताया गया टू पाई एफ, तो ये ओमेगा के जगह पे हो जाएगा, इंटू में आ जाएगा एल, और बट्टे में आ जाएगा आर इस प्रकार से। तो ये यहाँ पर कलांतर हो जाएगा। तो फाई यहाँ पर कलांतर है, आर ओमी प्रतिरोध है, एल प्रेरकत्व है, एफ आवृत्ति है, एक्स एल आपका प्रेरण प्रतिघात है। तो अब आप चाहे तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला यानी कि पांचवा आप यहाँ पर पढ़ेंगे C-R परिपथ के बारे में, यानी कि यहाँ पर जब परिपथ में संधारित्र सी और इसके अलावा ओमी प्रतिरोध आर लगा है तब ध्यान दीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए इसके लिए पहले परिपथ, अब की बार यहाँ पर परिपथ में जो है एक संधारित्र लगा है, इसके साथ यहाँ पर जो है ओमी प्रतिरोध लगा हुआ है इस प्रकार से, ये यहाँ पर हो जाएगा, ये यहाँ पर प्रत्यावर्ती उल्टता स्रोत हो जाएगा। तो ये संधारित्र है सी और यहाँ पर ये प्रतिरोध लगा है आर। तो अब ध्यान दीजिए इस प्रकार से, अब की बार यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि जो संधारित्र लगा है इसके सिरों के बीच जो वोल्टेज है वो यहाँ पर है वी सी, इसके अलावा जो प्रतिरोध आर लगा है इसके सिरों के बीच का वोल्टेज यहाँ पर है आर। इस प्रकार से आपको यहाँ पर भी मान लेना है जैसे अभी आपको यहाँ पर बताया गया था, उसमें वहाँ पर प्रेरकत्व तो लगा था एल, अब की बार यहाँ पर केवल संधारित्र लगा है, बाकी सेम उसी प्रकार से आपको यहाँ पर भी सॉल्व करना है। आप यहाँ पर मान लेंगे कि यदि वी सी और वी आर का परिणामी वोल्टेज का परिणामी वोल्टेज वी है तो, तो यहाँ पर आप यूज करेंगे वी स्क्वायर बराबर V C square plus V R square, इतना होगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको बताया गया है कि वी आर बराबर होता है आई इंटू आर, इसके अलावा वी सी बराबर हो जाएगा आई इंटू, अब की बात ध्यान दीजिए यहाँ पर बात हो रही है सी यानी कि संधारित्र की, तो यहाँ पर ये धारतीय परिपथ की बात हुई है। धारतीय परिपथ का जो प्रतिरोध होता है उससे हम लोग धारतीय प्रतिघात कहते हैं और इसे लिखते हैं एक्स सी से। तो ये आ जाएगा आई इंटू एक्स सी, ये आप लोग याद रखिएगा। वी बराबर होता है आई इंटू आर, आर का मतलब प्रतिरोध, और सी परिपथ का प्रतिरोध होता है एक्स सी, जिसे हम लोग धारतीय प्रतिघात कहते हैं, ये आपको बताया जा चुका है। तो वही मान अब आपको यहाँ पर रखना है। तो अब ध्यान दीजिए ये हो जाएगा वी स्क्वायर बराबर वी सी, इसके जगह पे ये वाला मान रख दीजिए आई इंटू एक्स सी का होल स्क्वायर, वी आर की जगह पे आप ये वाला मान रखेंगे तो आई इंटू आर का होल स्क्वायर। इसके बाद ये हो जाएगा वी स्क्वायर बराबर, इसका जब वर्ग करेंगे तो I square into X C square, यहाँ पर वर्ग करेंगे तो I square into R square इतना आ जाएगा। वी स्क्वायर बराबर इसमें आई स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स सी स्क्वायर और प्लस आर स्क्वायर, इतना हुआ। आई स्क्वायर आप इधर ले आइए तो वी स्क्वायर बट्टे में आ जाएगा आई स्क्वायर, इससे आप लिख सकते हैं R square plus X C square. अब आपको यहाँ पर जो है इसका वर्गमूल लेना है। जब आप वर्गमूल लेंगे तो वर्गमूल लेने पर ये आ जाएगा वी बट्टे आई स्क्वायर हट जाएगा, और इधर वर्गमूल लेने पर आ जाएगा under root R square plus X C square, इतना आ जाएगा। और यहाँ पर वी बट्टे आई को हम लोग बोलते हैं जेड, यानी कि ये आ जाएगा जेड बराबर under root R square plus X C square. आप बता सकते हैं यहाँ पर कि जहाँ जेड परिपथ की प्रतिबाधा, प्रतिबाधा का मतलब यहाँ पर प्रतिरोध से है, यानी कि रुकावट से है। ये जो है यहाँ पर C-R परिपथ का प्रतिरोध बोल सकते हैं आप है, इसे प्रतिबाधा या फिर प्रतिरोध यानी कि रुकावट उत्पन्न करना। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें है एक्स सी, और एक्स सी बराबर आपको बताया गया होता है वन अपान ओमेगा, इसके अलावा सी, ये होता है वन अपान ओमेगा सी। तो एक्स सी की जगह पे ये वाला मान भी आप यूज कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा फिर जेड बराबर under root R square plus, यहाँ पर मान रखेंगे तो वन बटे ओमेगा सी का होल स्क्वायर, ये इतना आ जाएगा इस प्रकार से। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर हम लोग ग्राफ बनाएं तो यहाँ पर आर परिपथ है, तो आर परिपथ में आपको बताया गया है कि वोल्टेज और धारा दोनों जो है समान कला में होती हैं। और अगर यहाँ पर हम लोग सी परिपथ की बात करें, यानी कि धारतीय परिपथ की बात करें, तो धारतीय परिपथ में वोल्टेज जो होता है वो धारा से नब्बे अंश जो है पीछे होता है। वोल्टेज जो है वो धारा से नब्बे अंश पीछे होता है। तो धारा अगर ये है तो अगर हम लोग वोल्टेज प्रदर्शित करेंगे तो इस प्रकार से यहाँ पर प्रदर्शित किया जाएगा, यानी कि वी सी ये जो है धारा से नब्बे अंश पीछे होगा, ये आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर वी आर और वी सी का परिणामी वोल्टेज क्या था, वी, ये आपने माना था। तो अब मान लीजिए परिणामी वोल्टेज और धारा के बीच का कलांतर क्या है, फाई है, ये आप यहाँ पर मान लीजिए। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे कि यदि परिणामी वोल्टेज, परिणामी वोल्टेज तथा धारा के बीच का कलांतर फाई है तो, तो यहाँ पर यूज किया जाएगा टेन फाई बराबर, अब ध्यान दीजिए टेन थीटा बराबर आपको बताया गया होता है लंब बटे आधार, तो ये यहाँ पर लंब का कार्य करेगा और ये यहाँ पर आधार का, यानी कि यहाँ पर आप लिखेंगे वी सी और बट्टे में आ जाएगा वी आर. वी सी इसका आप मान रखेंगे तो ये हो जाएगा आई इंटू एक्स सी और वी आर का मान रखेंगे तो ये हो जाएगा आई इंटू आर, इतना आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो है आई से आई कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा फिर टेन फाई बराबर एक्स सी बट्टे आर. इसके अलावा ध्यान दीजिए एक्स सी बराबर आपको बताया गया ये होता है, तो यहाँ पर आप मान रखेंगे तो ये हो जाएगा वन बट्टे ओमेगा, इसके अलावा सी और यहाँ पर आ जाएगा आर, तो इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा। इसके अलावा आप चाहे तो ओमेगा का मान भी रख सकते हैं, तो इससे आप फिर ऐसा लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए अगर आप ओमेगा का मान रख देंगे तो ये ऐसा हो जाएगा वन बट्टे ओमेगा के जगह पे हो जाएगा टू पाई एफ, इसके अलावा C-R, तो फिर वहाँ पर इतना आ जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर एफ आवृत्ति है, सी धारिता है, आर ओमी प्रतिरोध है। अब आप चाहे तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए छठवां यानी कि एल सी परिपथ, अब की बार प्रेरकत्व एल, इसके अलावा संधारित्र सी जोड़ा जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर परिपथ है, अब की बार ध्यान दीजिए इसमें एल यानी कि प्रेरकत्व जुड़ेगा इस प्रकार से, और इसके अलावा संधारित्र, तो ये हो जाएगा यहाँ पर संधारित्र इस प्रकार से यहाँ पर जो है प्रत्यावर्ती स्रोत हो जाएगा, तो ये परिपथ तैयार हो जाएगा। यहाँ पर एल और सी इस प्रकार से ये जोड़े गए हैं। तो अब की बार आप मान लीजिए यहाँ पर कि जो एल परिपथ है इसके सिरों के बीच का जो विभवांतर है वो वी एल है। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर जो सी परिपथ है इसके सिरों के बीच का विभवांतर आप मान लीजिए वी सी है इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए अब की बार यहाँ पर लिखेंगे आप वी एल यदि वी एल और वी सी का परिणामी वोल्टेज, परिणामी वोल्टेज V है तो, तो यहाँ पर इसके लिए फार्मूला होता है V बराबर V L difference V C, यानी कि इन दोनों में जो बड़ा होगा उससे घटाया जाएगा हमेशा। तो अब ध्यान दीजिए, आपको बताया गया है कि वी एल बराबर होता है आई इंटू एक्स एल, इसके अलावा वी सी बराबर आपको बताया गया है आई इंटू एक्स सी। तो ये मान आपको यहाँ पर रखना है। तो वी बराबर इसकी जगह पे मान रखेंगे तो ये हो जाएगा I into X L, difference यहाँ पर मान रखेंगे तो आई इंटू एक्स सी इस प्रकार से। तो वी बराबर इसमें आई कॉमन हो जाएगा तो ये आएगा X L difference X C इतना, इसको आप इधर लाएंगे तो वी बटे आई बराबर यहाँ पर हो जाएगा X L difference X C, और वी बटे आई को हम लोग लिखते हैं जेड, तो जेड बराबर आ जाएगा X L difference X C. यहाँ पर जेड क्या है, ये परिपथ की प्रतिबाधा हो जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जेड बराबर एक्स एल, एक्स एल बराबर होता है ओमेगा एल, ये आपको बताया गया है। डिफरेंस वन बटे एक्स सी बराबर होता है ओमेगा सी। तो इस प्रकार से भी आप यहाँ पर इसे लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब की बार प्रेरकत्व एल है और संधारित्र सी है। तो अब ध्यान दीजिए, अगर इसके लिए हम लोग ग्राफ बनाए तो मान लीजिए यहाँ पर प्रदर्शित किया गया धारा को, तो अगर यहाँ पर हम लोग एल परिपथ की बात करें तो एल परिपथ में वोल्टेज जो होगा वो धारा से 90 अंश अग्रगामी होगा। इस प्रकार यहाँ पर वी एल ये जो है धारा से 90 अंश अग्रगामी होता है। इसके अलावा अगर हम लोग सी परिपथ की बात करेंगे तो सी परिपथ में वोल्टेज जो होता है वो धारा से 90 अंश पश्चगामी होता है, इसलिए यहाँ पर इस तरफ बनेगा आपका वी सी, क्योंकि ये जो है धारा से 90 अंश पश्चगामी हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे प्रदर्शित कर सकते हैं। तो अब आप चाहे तो यहाँ पर इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बाकी के टॉपिक मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।